हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Laravel के अंदर Many to One relationship के बारे में, या फिर आप लोग ये भी कह सकते हो कि हम लोग बात करने वाले हैं one to many inverse relationship के बारे में। ये फीचर एक ही है, बस इनके लिए अलग अलग टर्म्स यूज़ करी जाती हैं, ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए। अच्छा, इस पार्ट को देखने से पहले अगर आपने लास्ट वाले दो पार्ट नहीं देखे, which is Laravel one to one relationship and Laravel one to many relationship, तो इन दोनों पार्ट को देख लेना। रीज़न इसका ये है कि वहाँ से आपको काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आएगी Laravel रिलेशनशिप्स के बारे में, और ये दोनों पार्ट आपको ये समझने में भी हेल्प करेंगे कि Laravel one to many relationship क्या होता है और ये कैसे डिफरेंट होता है लास्ट वाले दोनों रिलेशनशिप से, right, which is one to one and one to many relationship. तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Many to One relationship होते क्या हैं। उसके बाद में प्रोडक्ट वाले मॉडल के अंदर एक फंक्शन बनाएंगे ताकि हम लोग Many to One relationship को इंप्लीमेंट करके देख पाएँ। एग्जाम्पल देखेंगे, लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाले हैं। ये Laravel 11 की हमारी प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है Laravel की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज़ में। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अब पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं कि Many to One relationship ये होता क्या है। ये मैं आपको डेटाबेस टेबल की हेल्प से समझाता हूँ। अभी तक जो लास्ट वाले दो पार्ट पढ़े थे ना हम लोगों ने, one to many and one to one relationship, यहाँ पे हम लोगों ने सेलर वाली टेबल को फर्स्ट टेबल मान के चला था और प्रोडक्ट्स वाली टेबल को सेकंड टेबल मान के चला था। लेकिन यहाँ पे हमें बेसिकली करना क्या है, वन टू मैनी का इन्वर्स करना है। तो हम लोग यहाँ पे टेबल भी इन्वर्स कर देंगे। जो हमारी प्रोडक्ट्स वाली टेबल है ना, इसको हम लोग फर्स्ट टेबल मान के चलेंगे और सेलर्स वाली को हम लोग सेकंड टेबल मान के चलेंगे। और जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हो Many to One, यानी कि जो फर्स्ट टेबल है इसके मल्टीपल रिकॉर्ड्स सेकंड टेबल के एक रिकॉर्ड के साथ मैच करेंगे, यानी कि रिलेशन में रहने वाले हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो हमारा प्रोडक्ट है आईफोन एंड ओप्पो, इन दोनों की सेलर आईडी है वन वन, यानी कि ये दोनों रिकॉर्ड वन एंड रिकॉर्ड थ्री किससे रिलेट करते हैं, हमारे फर्स्ट वाले रिकॉर्ड से रिलेट करते हैं। तो यहाँ पे कितनी रिकॉर्ड्स हैं हमारे पास, मैनी, यानी कि दो रिकॉर्ड्स। यहाँ पे कितने रिकॉर्ड्स हैं, वन, यानी कि सिंगल रिकॉर्ड। तो यहाँ पे क्या रिलेशन बनेगा हमारा, Many to One, ठीक है। अब इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले जाएंगे हम लोग सेलर कंट्रोलर के ऊपर और यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ। फंक्शन का नाम मैं यहाँ पे नाम रखूँगा Many to One, और यहाँ पे सिंपली मैं रिटर्न कर देता हूँ अभी के लिए Many to One फंक्शन। इसको एक बार मैं राउट बना के चेक कर लेता हूँ प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। एंड then हम लोग यहाँ पे फटाफट से इसको कॉपी एंड पेस्ट करेंगे ताकि हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, बिकॉज राउट हम लोग ऑलरेडी बहुत बार बना चुके हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे, इसको तुम एक एक करके लिखना पड़ेगा, Many to One, और यहाँ पे फंक्शन का नाम डायरेक्टली कर देता हूँ। तो यहाँ पे वन है Many to One, और अगर मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे सिंपली पेस्ट करता हूँ इस तरीके से। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो मैनी टू वन वाला फंक्शन हमारा प्रॉपरली कॉल हो रहा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, जो हमारे पास सेलर कंट्रोलर है इसके अंदर क्या करूँगा, जो हमारा फर्स्ट टेबल है ना ये वाली प्रोडक्ट्स वाली, इसको इंपोर्ट करूँगा। तो यहाँ पे सिंपली लिखूंगा यूज ऐप मॉडल्स और यहाँ पे लिखेंगे प्रोडक्ट्स। प्रोडक्ट आएगा बेसिकली, इसका पी भी कैपिटल रहने वाला है। तो इस सिंपली मैं यहाँ पे सेमीकोलन लगा के और यहाँ पे कर लूँगा प्रोडक्ट कोलन कोलन ऑल। तो आप देखोगे हमारे पास जितने भी प्रोडक्ट के अंदर रिकॉर्ड्स हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आ चुके हैं। बट एक चीज़ देखो यहाँ पे, बट जो प्रोडक्ट वाली टेबल है ना उसी का रिकॉर्ड है, सेलर्स का रिकॉर्ड नहीं आया। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्ट वाले मॉडल में जाना पड़ेगा और यहाँ पे एक फंक्शन बनाओ। इस फंक्शन का नाम आप चाहो तो इसको पब्लिक फंक्शन बना सकते हो, पब्लिक फंक्शन सेलर। देन इसके अंदर हम लोग सिंपली क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे डॉलर दिस, और ये एक फंक्शन होता है हमारे पास जब भी हम लोग मैनी टू वन रिलेशनशिप बनाते हैं, बिलोंग्स टू, बिलोंग्स टू, यहाँ पे क्या मिस है, एंड मिसिंग है, राइट। एंड देन इसके अंदर हम लोग सिंपली यहाँ पे लिखेंगे ऐप मॉडल्स, देन उसके बाद में सेलर, इस तरीके से, राइट। तो ये सेलर वाला डेटा निकाल के यहाँ पे ले आएगा। देन अगर मैं अभी भी ये इस सेम को ही कॉल करूँगा तो इम्पैक्ट यहाँ पे आने नहीं वाला, रिकॉर्ड सेम ही आएगा। बट अगर इम्पैक्ट आपको लेके आना है, इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ, सिंपली एक वेरिएबल लेता हूँ डेटा और यहाँ पे लिखूंगा प्रोडक्ट कॉलन, एक विद फंक्शन होता है इसके अंदर जो हम लोगों ने यहाँ पे फंक्शन बनाया है ये वाला सेलर, इसका मैं यहाँ पे सिंपली नाम पुट करूँगा और यहाँ पे करूँगा गेट। जैसे गेट करूँगा अब आप देखोगे कि हम, अच्छा इसको रिटर्न भी तो करना पड़ेगा ना, रिटर्न करेंगे डॉलर डेटा और आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमारे पास सेलर का डेटा भी आ गया। सो, जो हमारा मल्टीपल रिकॉर्ड्स हैं यहाँ पे, जैसे कि आईफोन, ये दोनों मैच करते हैं ना, आईफोन और ओप्पो, ठीक है, इन दोनों की सेलर आईडी वन है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो सेम सेलर आईडी है। तो यहाँ पे हमारे पास मैनी टू वन रिलेशनशिप हो गया, यानी कि एक तो रिकॉर्ड ये हो गया, एक रिकॉर्ड ये हो गया, जो कि सेम यानी कि वन सेलर से रिलेशन रखते हैं। और सिमिलरली जो आईडी ये वाला सैमसंग एम थर्टी है और माइक्रोमैक्स है, ये आप यहाँ पे सेलर आईडी टू के साथ रिलेशन रखते हैं। All right, so that's all for this part. इसमें कुछ डाउट, कुछ कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल आ, मत भूलना, एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thanks guys.